जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to Bharatvarsh classes. कैसे हो बच्चे आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग कक्षा छः गणित jcert पाठ्यपुस्तक में प्रश्नावली अट्ठारह दशमलव दो के प्रश्नों को हल करने वाले हैं। चलिए बच्चा प्रारंभ करते हैं। इस वीडियो में आपको प्रश्न संख्या एक से लेकर प्रश्न संख्या सात यानी इस प्रश्नावली का संपूर्ण हल करवाया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रथम प्रश्न आप सभी के सामने है, प्रश्न को ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है बच्चा। प्रश्न यहाँ कहता है, पहला, एक गांव में विभिन्न परिवार का सर्वे करने के उपरांत विभिन्न प्रकार के ईंधनों का प्रयोग को निम्न दंड आलेख द्वारा दिखाया गया है, जिसमें से यहाँ नीचे में बताया गया है ईंधनों का प्रकार और यहाँ घरों की संख्या। जैसे मैं बात करूँ यहाँ लकड़ी, तो लकड़ी को दिखाया गया है कि लकड़ी यहाँ पे पच्चीस पच्चीस घरों में लकड़ी का इस्तेमाल ईंधन के रूप में होता है। एलपीजी का यहाँ पे दिखाया गया है तीस, तीस घरों में। इसे पहले लिख लेते हैं कि लकड़ी का पच्चीस घरों में होता है, एलपीजी गैस का तीस घरों में होता है, केरोसिन तेल का यहाँ पे पच्चीस घरों में होता है, बिजली का पाँच घरों में होता है और यहाँ पे कोयला की बात करें तो दस घरों में कोयला का इस्तेमाल ईंधन के रूप में होता है। अब इसमें प्रश्न दिया गया है बच्चों, दंड आलेख पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, कितने घरों में बिजली का प्रयोग ईंधन के रूप में किया जाता है? तो सबसे पहले आप लोग इसमें ढूंढिए बिजली कहाँ है। यह आ रहा बिजली के सिधाने में कितना नंबर दिया गया है, पाँच। यहाँ पे भी हमने पाँच लिखा है, अर्थात पाँच घरों में बिजली का प्रयोग ईंधन के रूप में किया जाता है, चाहे वो बिजली से यहाँ पे हीटर जलाने की बात हो। और दूसरा प्रश्न है, सबसे अधिक किस ईंधन का प्रयोग एवं कितने घरों में किया जाता है? तो सबसे अधिक यहाँ पे बात करें तो सबसे अधिक एलपीजी गैस का हो रहा है, सबसे अधिक है तीस, तो यहाँ पे लिखेंगे एलपीजी और उसके बगल में लिखेंगे तीस। प्रश्न संख्या तीसरा है बच्चों, कोयला का प्रयोग कितने घरों में करते हैं? तो कोयला यहाँ पे सबसे अंतिम में दे रखा है और दस, तो दस घरों में कोयला का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ कोयला का लिख देंगे दस। चौथा प्रश्न है, पच्चीस घर किस ईंधन का प्रयोग करते हैं? तो देखिए कितने घर, यहाँ पे पच्चीस घर लकड़ी का प्रयोग भी कर रहे हैं और यहाँ पे केरोसिन, ये दोनों समान रूप से ईंधनों का प्रयोग कर रहे हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे लकड़ी और आप लोग दूसरा भी लिखिएगा केरोसिन, ठीक है बच्चा, लकड़ी और केरोसिन ये आपको लिख लेना है। चलिए इसी प्रकार हम प्रश्न संख्या दो को करते हैं।
प्रश्न संख्या दो दे रखा है, किसी विद्यालय में बच्चों द्वारा पहने जाने वाले जूतों की माप के आंकड़े निम्न डंडालेख दिया गया है। ठीक है, जिसमें यहाँ बताया गया है जूतों की माप को, जूतों की माप कितने बच्चे एक नंबर के जूते पहनते हैं, दो नंबर के, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच और छः। और इधर बताया गया है विद्यार्थियों की संख्या। जैसे यहाँ पे मैं बात करूँ कि एक नंबर के जूते कितने बच्चे पहनते हैं, साढ़े चार सौ या चार सौ पचास है। बात करें दो नंबर की तो चार सौ, तीन नंबर की बात करें तो तीन सौ, चार नंबर की बात करें छः सौ, पाँच नंबर की बात करें तीन सौ पचास, छः नंबर की बात करें तो सौ। प्रश्न इसमें बहुत ही सिंपल वाले बनते, बहुत ही आसान से प्रश्न है, आपको सिर्फ देख करके यहाँ पे उत्तर देना है। उपयुक्त दंडालेख का अध्ययन कर निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, किस नंबर के जूते पहनने वाले बच्चों की संख्या सबसे अधिक है? आप इन दंडालेखों में देखिए कि सबसे अधिक यहाँ पे कौन सी संख्या को बतला रहा है, छः सौ। छः सौ बच्चे कितने नंबर के जूते पहन रहे हैं, यहाँ पे दे रखा है चार, तो यहाँ लिखेंगे चार। पाँच नंबर के जूते कितने विद्यार्थी पहनते हैं, तो पाँच नंबर का यहाँ सीधा दे रखा है तीन सौ पचास, तो तीन सौ पचास लिख दीजिए। एक नंबर एवं दो नंबर में से कितने नंबर के जूते विद्यार्थी ज़्यादा पहनते हैं, एक नंबर यहाँ दे रखा है चार सौ पचास, दो नंबर दे रखा है चार सौ, दोनों में से कौन अधिक है, चार सौ पचास यानी एक नंबर, तो एक नंबर लिख देंगे। चौथा प्रश्न है, तीन सौ विद्यार्थी किस नंबर के जूते पहनते हैं, तो तीन सौ विद्यार्थी इसमें से दे रखा है कहाँ पे तीन सौ, तीन सौ यहाँ पे है यानी तीन नंबर, तो लिखेंगे तीन नंबर। इस प्रकार प्रश्न संख्या दो को करना था। चलिए तीसरा प्रश्न को करते हैं। तीसरा प्रश्न भी इसी प्रकार से है। एक गांव में विभिन्न समाचार पत्रों के वितरण की संख्या निम्न डंडालेखों द्वारा दिखाई गई है। जैसे अखबार एक का यहाँ पे दर्शाया गया है, इसका सिधाने में एक सौ है, अखबार दो यहाँ पे छः सौ है, अखबार तीन आठ सौ, अखबार चार यहाँ पे फिर से सौ है, अखबार पाँच यहाँ पे बात करें तो यह दो सौ है। ठीक है, अब हमसे यहाँ प्रश्न पूछा गया है, उपयुक्त दंडालेख को समझकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। किस समाचार पत्र के वितरण की संख्या सबसे अधिक है? तो सबसे बड़ा दंडालेख कौन सा है इसमें से? अखबार तीन वाला, जिसमें लिखेंगे अखबार तीन। दूसरा प्रश्न है, अखबार दो एवं अखबार तीन में से किसके वितरण की संख्या अधिक है और कितनी अधिक? तो अखबार दो कितना वितरित हो रहा है? छः सौ। अखबार तीन कितना वितरित हो रहा है? आठ सौ। दोनों में से कौन बड़ा है? अखबार तीन का दंडालेख बड़ा है, कितना अधिक है? तो यहाँ से आठ सौ में छः सौ घटाओगे तो आएगा दो सौ। तो यहाँ लिख देंगे अखबार तीन दो सौ। अखबार तीन बड़ा है और कितना अधिक है? अखबार तीन के बिकना, अखबार तीन के वितरण की संख्या अधिक है और कितना अधिक है? दो सौ अधिक है, क्योंकि आठ सौ में से छः सौ घटाएंगे तो दो सौ आएगा।
तीसरा प्रश्न है, किस समाचार पत्र के वितरण की संख्या सबसे कम है? सबसे कम कौन सा है इसमें से? आप लोग देखिए, इसमें से सबसे कम यहाँ पे अखबार एक और अखबार चार है, दोनों का वितरण की संख्या सौ सौ है। अखबार एक भी सौ है, अखबार चार भी सौ है। लिखिएगा अखबार एक एवं अखबार चार। प्रश्न संख्या चार है, अखबार पाँच के वितरण की संख्या कितनी है? अखबार पाँच यहाँ पे दे रखा है, कितनी है बताइए? अखबार पाँच यहाँ पे सीधा में दे रखा है दो सौ, तो यहाँ लिखेंगे दो सौ। इस प्रकार हमें डंडा लेखों को देखकर यहाँ पे उत्तर देना था। अब इसके आगे के जो प्रश्न है उसमें हमें डंडा लेख को बनाना होगा। जैसा कि प्रश्न संख्या चार में दिया गया है, किसी नगर में विभिन्न वर्षों में मोबाइल फ़ोन प्रयोग करने वाले की संख्या निम्न प्रकार है। जैसे यहाँ पे 2012 में 250 लोग फ़ोन का इस्तेमाल करते थे, 2013 में 500, 2014 में 450, 2015 में 300, 2016 में 200 है। दी गई सूचना को निरूपित करने के लिए एक डंडा लेख बनाइए। तो डंडा लेख आपको बना लेना है, इस प्रकार से रेखाएं खींच लेना है। आप नीचे में वर्ष लिखिएगा और इधर संख्या लिखिएगा। एक समान दूरी में आपको लिखना है 100, 200, 300, 400, 500 या 600 तक। इधर भी एक समान दूरी से यहाँ से प्रारंभ करेंगे 2012 से, तो 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 यहाँ तक जाना है। अब यहाँ देखिए कि 2012 में कितने लोग मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं, 250। तो 250 कहाँ पे होगा, 200 और 300 के एकदम बीच होगा, यहाँ 250। तो हमें 250 के सीधा में यहाँ पे एक डंडा लेख खींच देना है, जो कि यह 2012 में 250 लोग मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं उसे बतला रहा है। 2013 में बात करें तो 500, 500 कहाँ पे, यहाँ पे, तो इसका सीधाने में इस यहाँ पे कर लीजिएगा 500 का डंडा लेख। जैसे यह 500 का डंडा लेख है, एकदम सीधा में 500 है। 2014 में बात करें तो 450, यानी 400 और 500 के एकदम बीचों बीच यहाँ पे होगा। तो इस प्रकार से 450 का डंडा लेख खींच लेना है। 2015 में 300 है, 300 संख्या यहाँ पे है, इसका सीधानी में यहाँ पे खींचेंगे। 2015 में है 300, तो 2015 का यहाँ 300 खींच लिया हमने। आपको ये ध्यान रखना है बच्चा, इन डंडा लेखों की मोटाई एक समान होनी चाहिए, जितना मोटा यह है उतना ही मोटा इस सब होना चाहिए, मोटा पतला नहीं बना दीजिएगा यहाँ पे। 2016 में यहाँ पे है 200, तो 200 संख्या यहाँ पे है, इसका सीधानी में यहाँ बना देंगे 200 का डंडा लेख। इस प्रकार हमने प्रश्न संख्या चार के डंडा लेख को बनाइए। चलिए अब हम करते हैं प्रश्न संख्या पाँच को।
तो प्रश्न संख्या यहाँ पांचवा दे रखा है, एक बगीचे में पाए गए विभिन्न प्रकार के फूल के पौधों की संख्या निम्न प्रकार है। जैसे पौधों का नाम दे रखा है गुलाब, गेंदा, सूरजमुखी, चंपा, चमेली। पौधों की संख्या यहाँ है पैंतीस, पचास, पैंतालीस, पंद्रह, बीस। इस सूचना को निरूपित करने के लिए एक दंडालेख बनाइए। तो चलिए फिर उसी प्रकार से हम लोग डंडालेख बना लेते हैं। इधर तो लिख लेंगे संख्या और इधर हम फूलों के यहाँ पे पौधों के नाम लिख लेंगे। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले है गुलाब, तो गुलाब कितना है? पैंतीस। यहाँ से बना लेते हैं पहले पैंतीस, तीस और चालीस के बीच होगा, तो पैंतीस का यह जो डंडा लेख है वो संख्या पैंतीस को बतलाता है। गेंदा कितना है? पचास, पचास यहाँ पे, तो पचास का डंडा लेख यह हो गया। सूरजमुखी कितना है? पैंतालीस, यानी पचास और चालीस के बीच में होगा पैंतालीस, ठीक है। तो यहाँ पैंतालीस का बना लेंगे, यहाँ डंडा लेख पैंतालीस का, चूँकि सूरजमुखी का दे रखा है यहाँ पे पैंतालीस, तो पैंतालीस यह हो गया। चंपा का है पंद्रह, तो यह संख्या पंद्रह को निरूपित कर रहा है। चमेली का है बीस, तो यह चमेली का लिख लेंगे बीस, ठीक है बच्चों। ऐसे आप लोग इसमें नाम भी लिख सकते हो कि यहाँ पे जो यह है वह गुलाब को बतला रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग ऐसे नाम भी लिख लीजिएगा, यह गुलाब को बतला रहा है। फिर ये दूसरा वाला है गेंदा को बतला रहा है। तीसरा वाला जो है वह सूरजमुखी को बतला रहा है। चौथा वाला की बात करें तो यह चंपा को बतला रहा है और पांचवा वाले की बात करें तो यह चमेली को बतला रहा है। ऐसे आप लोग इसमें नाम जरूर लिख लीजिएगा। प्रश्न संख्या छठा करते हैं। छठा प्रश्न दे रखा है, निम्न सारणी में उन भूखंडों के क्षेत्रफल दिए गए हैं जिन पर विभिन्न फसलें उगाई जाती हैं। जैसे फसल और भूखंड का क्षेत्रफल एकड़ में दे रखा है। धान तीन एकड़ में, ईख दो एकड़ में, चना एक एकड़ में, गेहूं पाँच एकड़ में और मक्का तीन एकड़ में बनाई जाती है। उपर्युक्त आंकड़े हेतु एक दंडालेख बनाएं एवं निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सबसे पहले हम यहाँ डंडालेख बना लेते हैं। इधर धान है तीन, तो तीन यहाँ तक आएगा, तीन को यहाँ प्रदर्शित करता है। ईख है दो, तो दो इसका सीधानी में यहाँ पे बना लेते हैं दो। चना है एक, तो यहाँ नीचे बनेगा एक। और गेहूं है पाँच, तो सबसे बड़ा सा बनेगा यहाँ पे पाँच का बतला रहा है। मक्का है तीन, यह तीन को बतला रहा है। चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं, यह धान को बतला रहा है, या ईख को, यह चना को, यह गेहूं और अंतिम में यह मक्का को बतला रहा है। प्रश्न इसमें बनते हैं, गेहूं की उपज कितने क्षेत्रफल में की गई है? तो यहाँ पे दिया गया है कि गेहूं पाँच एकड़ है, आप यहाँ से देख के लिख लीजिए या फिर डंडा लेख से देख के लिख लीजिए। यहाँ पे क्या लिखना है, पाँच। सबसे कम भूखंड में किस फसल को उपजाई गई है? सबसे इसमें से सबसे छोटा डंडा लेख किसका है? चना का है। कितना है? केवल एक। तो इसमें आपको सिर्फ लिखना है चना, इसका उत्तर यहाँ पे लिख पाया है चना।
चलिए सातवां प्रश्न को करते हैं। प्रश्नावली अट्ठारह दशमलव दो का अंतिम प्रश्न है। पिछले छः महीनों में एक दुकानदार द्वारा बेचे गए घरेलू उपकरण की संख्या निम्न प्रकार है। जैसे यहाँ पे टीवी पैंतीस दे रखा है, रेफ्रिजरेटर पचास बिकते हैं, एलसी पैंतीस, एलसी नहीं है एसी है, एसी एयर कंडीशनर पैंतालीस, सिलाई मशीन पंद्रह, गैस चूल्हा बीस बिकता है। उपयुक्त आंकड़ों को निरूपित करने वाला डंडालेख बनाइए एवं निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सबसे पहले हम यहाँ पे डंडालेख बना लेते हैं। वैसे हमसे यहाँ से पता चल ही रहा है कौन सा उपकरण सबसे ज़्यादा बिका, तो सबसे ज़्यादा इसमें रेफ्रिजरेटर दिख रहा है। यहाँ पे टीवी कितना बेचा गया, टीवी पैंतीस, तो यहाँ से तो आप आराम से लिख लोगे इसका उत्तर। चलिए हम डंडालेख को बना लेते हैं। सबसे पहले टीवी है पैंतीस, तो पैंतीस को दर्शाता है यह। फिर रेफ्रिजरेटर को पचास, यहाँ से सीधानी बनाएंगे पचास, ठीक है। और फिर है एल ए सी, ए सी है पैंतालीस, चालीस और पचास के बीच होगा पैंतालीस। सिलाई मशीन है पंद्रह, तो दस और बीस के बीच में होगा पंद्रह, ठीक है। उसके बाद गैस चूल्हा है बीस, तो यह बीस को बतला रहा है। ऐसे करके आपको लिख लेना है। इसमें आप लोग इसका संख्या ज़रूर लिखिएगा। जैसे यहाँ पे यह बतला रहा है टीवी को, ठीक है बच्चों। फिर यह रेफ्रिजरेटर को, तीसरा वाला बता रहा है एसी को, और चौथा वाला बता रहा है सिलाई मशीन को, और यह पांचवा वाला बता रहा है गैस को। ऐसे आपको लिख लेना है। प्रश्न क्या बनते हैं, कौन सा उपकरण सबसे ज़्यादा बिका, तो सबसे ज़्यादा घरेलू रेफ्रिजरेटर बिका है, रेफ्रिजरेटर लिखिए यहाँ पे लिख दीजिएगा। टीवी कितना बेचा गया, टीवी यहाँ पे पैंतीस बेचा गया, तो इसका आंसर पैंतीस लिख दीजिएगा। तो ये थे प्रश्न उत्तर प्रश्नावली अठारह दशमलव दो का। इसी के साथ हमारा गणित पाठ्य पुस्तक में लगभग लगभग सभी अध्याय बच समाप्त हो गए हैं। एक अध्याय सिर्फ बच गया, प्रश्न यहाँ पे अध्याय सोलह, उसे मैं करवा दूंगा। तो बच्चों आप लोग प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हो और अपने नोट्स बना सकते हो। थैंक यू बच्चा, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।